एक्टिंग लाजवाब है सबने माना जी, हंडर्ट फिल्म आ रही है जश्न मनाना जी, दस जन्वरी का इंतजार है क्योंकि फिल्म आ रही है ताना जी सशकाल चलावदा, मैं हूँ आपके साथ सिमरिन हंस और आप देख रहे हैं बूगल बॉलवर्ड एक्जेक्ली, दस जन्वरी का इंतजार इसलिए ही है क्योंकि फिल्म आ रही है ताना जी ताना जी फिल्म जैसा कि हम सबको पता ही है कि अजे दिवगन, काजोल और सैफिली खान स्टारर मूवी है इस फिल्म को डिरेक्शन दी है ओम राउत ने, डिरेक्शन बाकमाल है और इस फिल्म के कंसेप्ट की बात करें तो रियालिटी बेस्ट फिल्म है ताना जी पर बन रही है और आपको बता दें कि ताना जी शत्रपती शिवाजी राउक की जो फॉज थी उसके लीडर थे और तोड़े ही है, वहीं audience का भी बहुत अच्छा response मिल रहा है, इस film के trailer को काफी जाधा excited कर दिया है audience को इस film के trailer ने film को देखने के लिए, बॉलवोट celebrities ने भी इस film के trailer को काफी सराहा है, वहीं अगर हम बात करें film की release date की तो जैसा कि हमने पहले भी बात की कि 10 जनवरी को आ र जो इन दोनों के जो fans है दिपिका और अजे के उनके लिए confusion होने वाली है, वो confusion इसलिए होने वाली है क्योंकि दिपिका पादुकौन की much awaited film चापाक भी 10 जनवरी को ही release होगी, वहीं अगर हम बात करें ताना जी फिल्म की तो ताना जी फिल्म का trailer तो आ चुका है, looks भी आ लेकिन चापाक फिल्म की सिर्फ अभी लुक ही आई है, जिसमें दिपिका पादुकौन, acid attack victim लक्षमी अगरवाल का character ने भाने वाली है, बहुती जादा awaited film है, ये दिपिका पादुकौन की fans को काफी बेसबरी से इनतजार है इस film के लिए, दुसरी और अगर हम बात करें क clash की तो अगर ये दोनों बड़ी फिल्में आपस में clash होती है, एक तो ये एक दूसरे को टकर तो देंगी, लेकिन दूसरी और ये fans को भी confuse कर देंगी कि कौन सी फिल्म हम पहले देखें, वहीं अगर इन दोनों फिल्मों में से किसी फिल्म की release date change हो जाती है, तो इस फिल्म क clash जो है, दोनों का वो tell सकता है, वहीं अगर हम ताना जी की release date की बात करें, तो इसका change होना थोड़ा impossible लग रहा है, क्योंकि ताना जी फिल्म का trailer भी आ चुका है, looks भी आ चुकी है, वहीं दूसरी और चपाक फिल्म की अभी सरफ look हमारे सामने आई, अभी trailer नहीं आया, तो ह हो सकता है कि चपाक फिल्म के जो makers हैं, इसकी release date को आगे आप पीछे कर लें, क्योंकि अगर दोनों बड़ी फिल्में clash होती हैं, तो एक दूसरे को टक्कर तो देंगी ही, बॉक्स ओफिस की collection पर तो फर्क पड़ेगा ही दोनों फिल्मों की, साथ ही साथ ओडियंस में भी confusion बन जाएगा, लेकिन अगर ये दोनों फिल्में एक ही दिन release हो जाती हैं, तो आप जरूर बताएगा कि आप किस फिल्म को देखना प्रेफर करेंगे